हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फूड विभाग की तरफ से आ चुकी नई भर्ती 2023 के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए ऑनलाइन लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। दोस्तों, आपके पास आवेदन करने के लिए ज़्यादा समय नहीं है। आने वाली 4 दिसंबर 2023 तक आवेदन आपके चलने हैं। दिए गए समय में आवेदन करना है तो आप कर पाएंगे, उसके बाद ऑनलाइन लिंक को क्लोज कर दिया जाएगा। आपको बता दें, FSSAI यानी food safety and standard authority of India की तरफ से असिस्टेंट सेक्रेटरी, मैनेजर और ऑफिसर जैसे पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक को जारी किया गया है। आप सभी लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। अगर आप लोगों की उम्र 18 से लेकर 40 साल के बीच में है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी को फेक समझने की गलती मत करिएगा। इस भर्ती के बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी है। इस वीडियो के अंदर आपको इस वैकेंसी की ए टू जेड कंप्लीट जानकारी मिलेगी और बिना किसी कंप्लीट जानकारी के आवेदन भी ना करिएगा। आवेदन करने से पहले एक बार जानकारी को समझिए, कौन सी पोस्ट के लिए आवेदन करना सही रहेगा, कौन सी पोस्ट में कितनी वैकेंसी है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, सभी पोस्टों की उम्र सीमा यानी कि एज लिमिट जिसको बोलते हैं अलग अलग होने वाली है। नॉर्मली हम बात करें तो 18 से 40 साल के बीच में ही आपकी एज होनी चाहिए। महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे और ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल रही, जहां पे आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, यानी कि आप लोग बिना किसी एप्लीकेशन शुल्क के आवेदन कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करिएगा। आइए ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से समझते हैं कैसे आवेदन करेंगे और नोटिफिकेशन में कौन-कौन सी जानकारी दी गई है। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप लोग चाहें तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। Food safety and standard authority of India recruitment है 2023 के लिए। अधिक जानकारी के लिए सरकारी रोजगार अड्डा डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं, यहां पे क्लिक करके भी जा सकते हैं और गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, वहां आपको इस वैकेंसी की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वेरियस नंबर ऑफ पोस्टें हैं, कौन-कौन सी पोस्टें हैं यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की, सीनियर प्राइवेट सेक्रेटरी की, पर्सनल सेक्रेटरी की, असिस्टेंट मैनेजर की, असिस्टेंट की और जूनियर असिस्टेंट ग्रेड सेकंड की पोस्टें देखने को मिलने वाली हैं। ऑलरेडी आवेदन शुरू हो चुके हैं, जिसकी आखिरी डेट आने वाली 4 दिसंबर 2023।
की रखी गई है। इसके बाद बात करते हैं उम्र के बारे में। अलग अलग पोस्ट के लिए आयु सीमा अलग अलग है, लेकिन कम से कम आपकी उम्र 18 और अधिक से अधिक 40 साल की होनी चाहिए तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। अप्लीकेशन फीस की बात करें तो किसी भी कैटेगरी का कोई भी अप्लीकेशन शुल्क नहीं लगना है, बिल्कुल फ्री में आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपको डिपार्टमेंट कौन सा मिलेगा, तो food safety and standard authority of India यानी कि FSSAI, जिसको शॉर्ट में कहते हैं डिपार्टमेंट है। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो वेतन है, ऑन एवरेज वेतन आपको 35 से चालीस हज़ार स्टार्टिंग का देखने को मिलेगा अलग अलग पोस्ट के हिसाब से। और क्वालिफिकेशन है दसवीं बारहवीं पास और ग्रेजुएट वाले कैंडिडेट सभी पोस्ट वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाएंगे। बात करते हैं आवेदन करने की आखिरी डेट के बारे में, तो आवेदन करने की जो आपकी आखिरी डेट है वो आपको बता दिया गया, 4 दिसंबर 2023 तक आपको आवेदन करना है। इसके बाद जो आपका सिलेक्शन है वो आपका एग्जाम के बेसिस पे होना है, यानी आप एग्जाम देंगे, एग्जाम को क्लियर करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे और आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। यहाँ पे आपको कई सारे लिंक मिल जाएंगे, इसकी सहायता से आप लोग सरकारी रोजगार अड्डा की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ सकते हैं। और यहाँ से आने के बाद सबसे पहले तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, यहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे तो देख सकते हैं FOOD DEPARTMENT RECRUITMENT है 2023 के लिए खाद्य विभाग में आई बम्पर भर्तियाँ। यहाँ पे आपको खाद्य विभाग की वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। सभी पोस्टों के नाम है, 42 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, 10 12 डिप्लोमा ग्रेजुएशन यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। आने वाली 4 दिसंबर 2023 तक आपको आवेदन करने का समय दिया गया है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरे भारत से महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। बाकी की जानकारी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आके देख लेनी है। अभी हम बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। यहाँ पे आपको सभी तरह की डेट्स मिल जाएंगी और उसके बाद आपको इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन भी यहीं पे देखने को मिलेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ऑनलाइन लिंक भी दिया गया है। नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको इस क्लिक here के बटन पे एक बार क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने पीडीएफ फॉर्मेट में आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं FSSAI यानी food safety and standard authority of India की तरफ से कंप्लीट नोटिफिकेशन है। Ministry of health and family welfare government of India. यहाँ पे बताया गया है कि आपकी जो वैकेंसी है वो आउट करी गई है और यहाँ पे तीन चार चीज़ें हैं, जैसे सीरियल नंबर हो गया, नेम ऑफ पोस्ट हो गया, पे लेवल हो गया, नंबर ऑफ वैकेंसी हो गई और कौन सी पोस्ट की प्लेसिंग कहाँ पे रहेगी यानी जॉब कहाँ पे मिलेगी। मैं दो चीज़ें आपको बताता हूँ, पहला पोस्ट नेम और इसके अलावा कहाँ पे जॉब मिलेगी। बाकी आप देख लीजिएगा। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए 8 वैकेंसी है न्यू दिल्ली के अंदर और गाजियाबाद चेन्नई के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी। सीनियर प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्टें हैं 3 और न्यू दिल्ली के अंदर हेडक्वार्टर में आपको पोस्टिंग मिलेगी। पर्सनल सेक्रेटरी के लिए 14 यानी कि 14 वैकेंसी है न्यू दिल्ली। इसके अलावा गाजियाबाद, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में आपकी पोस्टिंग होगी।
असिस्टेंट मैनेजर IT के अंदर एक पोस्ट है न्यू दिल्ली के लिए, असिस्टेंट के अंदर छः पोस्टें न्यू दिल्ली में पोस्टिंग होगी और जूनियर असिस्टेंट ग्रेड सेकंड के लिए न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और गाजियाबाद की लोकेशन रखी गई है। जॉब लोकेशन है। यहाँ पे आपको यह भी बताया गया है कि last date for hard copy of application through proper channel four twelve दो हज़ार तेईस, यानी कि आप चार बारह दो हज़ार तेईस तक आवेदन कर पाएंगे। ये कंप्लीट नोटिफिकेशन है। अधिक जानकारी के लिए आप अभी भी सरकारी रोजगार अड्डा डॉट कॉम की वेबसाइट पे आ सकते हैं। इसके अलावा भी कई जॉब वैकेंसी आपको यहाँ पे मिलेंगी। सरकारी रोजगार अड्डा डॉट कॉम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसको आप लोग गूगल पे टाइप कर सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।